Hello friends, welcome to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ palak ke namakpare. तो फिर आइए चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए यहाँ पे मैंने दो cup मैदा ली है। आप इसकी जगह आटे को भी यूज़ में ले सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे आधा छोटी चम्मच अजवाइन। अजवाइन को हम अच्छे से मसल के डालेंगे। इसमें बाद में हम डाल देंगे इसमें नमक स्वाद के अनुसार और एक दो बड़ा चम्मच यहाँ पे मैंने इसमें ghee डाला है। ghee से जो हम namak pare बनाएंगे वह बहुत टेस्टी और कुरकुरे बनेंगे। और इन सबको हम मैदा में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, आप इस तरह से मुट्ठी बांध के देख लें। इसके बाद में यहाँ पे मैंने आधा cup पालक को, पालक की प्यूरी ली है। पालक को मैंने पाँच मिनट उबाल लिया और उसको मिक्सी में पीस लिया था। इसके बाद में हम पालक को अच्छे से मैदा में मिक्स कर देंगे। इसको हमें ज़्यादा सॉफ्ट डो लगा के तैयार नहीं करना है और ना ही ज़्यादा हार्ड लगाना, मीडियम डो लगा के इसका हमें तैयार करना है। ये देखिए, ये अभी ना सॉफ्ट है ना ज़्यादा हार्ड है, एकदम परफेक्ट डो लग के हमारा तैयार हो गया है। इसके बाद में हम इसको दो भागों में इस तरह से डिवाइड कर लेंगे। जैसे हम रोटी बनाते हैं ना, उस तरह से अब इसके हम लोई बना के तैयार कर लेंगे। अब इसको हम बेल लेंगे। इस पर हम थोड़ा सा सूखा मैदा भी लगा लेंगे जिससे कि अच्छे से बेल जाए। ज़्यादा नहीं लगाएंगे, हल्का ही लगाना है। इसको हमें ज़्यादा पतली नहीं बेलनी है, ये देखिए, और नहीं ज़्यादा मोटी, मीडियम साइज़ की हमें इसकी रोटी बना के तैयार करनी है। देखिए मैं आपको बताती हूँ, ये देखिए इतनी मोटी रहनी। इसके बाद में हम इसको एक इंच की दूरी पर इस तरह से काट लेंगे। यहाँ पे मैंने इसको एक इंच की दूरी पे काट लिया है। इसी तरह से हम तिरछा भी इसी एक इंच की दूरी पे ही काट लेंगे। जैसे हम मटरी बनाते हैं ना, साके वगैरह बनाते हैं, सेम उसी प्रोसेस से हमें इसको काट लेना है। ये देखिए, ये इतनी मोटी है। यहाँ पे मैंने कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए चढ़ा दिया था। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब हम आँच को मीडियम कर देंगे, क्योंकि हमारी जो अभी हमने मटरी बनाई है वह थोड़ी सी मोटी है। इसको हम मीडियम आंच पे ही फ्राई करेंगे, तेज़ आंच पे हम इसको फ्राई नहीं करेंगे। और इसको हम इस तरह से बीच बीच में चलाते हुए इसको फ्राई करेंगे। दूसरी वाली को भी हम इसी तरह से बेल के तैयार कर लेंगे, जितने वो पहले वाला सिक रहा है तब तक इसको इस तरह से हम काट लेंगे। यहाँ पे हम इसको भी बीच बीच में इस तरह से चलाते रहेंगे जिससे कि ये जले नहीं। आँच हम मीडियम ही रखेंगे, मीडियम आंच पे ही हमें इसे फ्राई करना है, तभी ये अच्छे से क्रिस्पी और कुरकुरे बनेंगे। देखिए इनका कलर अच्छे से चेंज हो गया है, ये अच्छे से फ्राई हो गए। तो अब हम इनको निकाल लेंगे। देखिए दिखने में कितने अच्छे दिख रहे हैं। दूसरे वाले को भी हम सेम प्रोसेस से ही फ्राई कर लेंगे। पहले वाला जब आप निकालें तो गैस को आप सिम कर दें, सिम करने के बाद ही दूसरा वाला डालें। ये देखिए हमारे namak pare बनके तैयार हो गए हैं। आप इस तरह से एक बार ज़रूर बना के ट्राई करें, आपको ज़रूर पसंद आएंगे। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि आपको क्या रेसिपीज़ कैसी लगी। फिर मिलते हैं जल्दी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you.